Hello everyone, welcome back to AS NEET। तो आज के वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे गुजरात स्टेट के बारे में कि न्यू रिजल्ट पब्लिश होने के बाद में यहाँ की CUTOFF में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिला है। तो Expected cutoff इसकी क्या रहने वाली है, इसके अलावा इसके लिए रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो चुके हैं आज 3 अगस्त 2024 को। सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, लेकिन मेन जो पॉइंट रहेगा इस वीडियो में अपन बात करेंगे Expected cutoff के बारे में कि इसकी CUTOFF अब कितनी रह सकती है। हालांकि एक बात मैं आपको यहीं पे क्लियर कर देता हूं कि CUTOFF में काफ़ी ज़्यादा लो रही है यहाँ पर इस साल, जहां पर 650 तक के भी स्टूडेंट्स को कॉलेज मिलने के चांसेस कम है, वहां पर गुजरात स्टेट में आपको 600 से नीचे यानी कि बिलो 600 मार्क्स अगर आपके हैं, जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं, तो भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पर मिल सकता है। किस तरीके से तो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। उससे पहले अगर आप हमारी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, हमसे काउंसलिंग करवाना चाहते हो, तो आप 6376719190 पे कॉल कर सकते हो और व्हाट्सएप कर सकते हो। जिस तरीके की इन्फॉर्मेशन आप पूछेंगे उस तरीके से आपके चार्जेस होंगे, लेकिन आपकी काउंसलिंग अच्छे तरीके से मैनेज हो सकती है। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो बात करेंगे रजिस्ट्रेशन की सबसे पहले कि अभी अभी नया नोटिस रिलीज हुआ है यहाँ पर गुजरात स्टेट की तरफ से, उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो होंगे इस वीडियो में अपन कवर कर रहे होंगे। तो चलो पहले स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके। सब्सक्राइब और लाइक वीडियो को अभी से कर देना। सबसे पहले नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं जो गुजरात स्टेट की तरफ से आया है। तो ऑफिशियल वेबसाइट आप जैसे ही इसकी ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का पोर्टल देखने को मिलेगा। यहाँ पर जितने भी डेटाज हैं वो अभी 2023 के लिए अवेलेबल हैं, सीट मैट्रिक्स और कॉलेजेस जितने भी हैं वो सारे। लेकिन इस तरफ आपको एक पिन परचेज करने के लिए आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रही होगी उसकी डेट, तो ऑनलाइन आप पिन परचेज कर सकते हो 3 अगस्त यानी कि आज ही से लेकर 13 अगस्त 2024 तक। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो जाएंगे 3 अगस्त 2024 से लेकर 13 अगस्त के बीच में आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। पिन आपको परचेज करने होते हैं जो कि हर साल गुजरात के अंदर आपको परचेज करने ही होते हैं, तो ये आपको जरूर परचेज करने होंगे। इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपके होंगे और submission of photocopies of documents और हेल्प सेंटर। तो हेल्प सेंटर पे जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने होंगे। जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो वहां पर आपको खुद ही से ये परचेज, ये जो पिन तो आपको पहले मिल ही जाएगा, उसके बाद में जो हेल्प सेंटर है उनके लिए आपको अपना टाइमिंग फिक्स करनी होगी कि कितनी बजे आप वहां पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज आप सबमिट करवाओगे। तो उसकी जो डेट है वो 5 अगस्त से लेकर 14 अगस्त 2024 रहने वाली है। तो ये लेटेस्ट अपडेट ये थी कि गुजरात स्टेट के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। ऑफिशियल नोटिस आपको स्क्रीन के ऊपर दिखे होंगे। फीस आपकी होने वाली है 1000 रुपीज़ आपके रजिस्ट्रेशन के चार्जेस होने वाले हैं। इसके अलावा 10,000 रुपीज़ आपकी सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट होगी। तो इस तरीके से टोटल 11,000 रुपीज़ आपको यहाँ पर पे करने होंगे।
Neet 2024 की counseling में पार्टिसिपेट करने के लिए गुजरात स्टेट के अंदर। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन जो कि अभी रिलीज हुई है, यानी कि लेटेस्ट अपडेट गुजरात के लिए ये थी। अब मुद्दे पर वापस आते हैं कि अपन बात करना चाह रहे थे कि expected cut off Gujarat state के बारे में, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं, तो यहाँ की जो CUTOFF रहती है स्टेट कोटे के बच्चों के लिए वो काफ़ी ज़्यादा लो रहती है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। इसके लिए आप 6376719190 पे हमें कॉल कर सकते हो और वही कॉल करना जिनको रियली में एडमिशन लेना है या फिर जो परेशान है कि हमारा एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा। फीस की बात करें तो आपका स्टेट कोटा होगा। अगर प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन लेते हो तो वहाँ पे 6 to 8 lakh per year के बीच में आपकी फीस होने वाली है। ये मैं आपको ट्यूशन फीस के बारे में बता रहा हूँ। मैनेजमेंट कोटे से अगर आप एडमिशन लेते हो तो 15 से 20 लाख रुपए पर ईयर के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पर फीस होने वाली है। कुछ इस तरीके से आपकी फीस होने वाली है। बाकी जितने भी डिटेल्स थे वो आपको मैं समझा दूंगा, बाकी पहले के वीडियोस में बताया हुआ भी है प्राइवेट कॉलेजेस और मैनेजमेंट कोटे की फीस के बारे में। आते हैं मुद्दे पर वापस कि CUTOFF कितनी कम रह सकती है, यहाँ की Expected cutoff की बात कर लेते हैं उस तरीके से। लाइक कर दिया होगा अभी तक वीडियो को, नहीं किया है तो अभी भी कर सकते हो और सब्सक्राइब चैनल को कर देना, क्योंकि इसी तरीके की अपडेट और स्टेप बाय स्टेप चीज़ों के बारे में आपको अपडेट इस चैनल के ऊपर मिलती रहेगी और हम कंटिन्यूअसली हर स्टेट के बारे में आपको अपडेट करते रहेंगे। CUTOFF के बारे में बात कर रहे थे तो अब डिस्कस हम क्यों कर रहे हैं कि यहाँ की CUTOFF बिलो 600 रहने वाली है, लगभग उसी गवर्नमेंट कॉलेजेस की तरह की फीस वाले कॉलेजेस के लिए जो कि बाकी स्टेट में नहीं होती है। तो देखो अदर स्टेट्स की बात की जाए तो वहाँ पर सेमी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस होती है, लेकिन गुजरात की बात की जाए तो यहाँ पे GMERS के कॉलेजेस होते हैं जो जिनकी की फीस भी कम रहती है, इसके अलावा CUTOFF भी काफ़ी ज़्यादा लो रहती है। अब ये क्यों मैं इसको बोल रहा हूँ कि ये गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं, क्योंकि अभी कुछ ही टाइम पहले, कुछ ही दिनों पहले मैंने वीडियो बनाकर आपको अपडेट किया था कि यहाँ की फीस इंक्रीज कर दी गई थी, लेकिन क्योंकि बच्चों के बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी इससे कि फीस इंक्रीज नहीं होनी चाहिए, प्रोटेस्ट हुए थे और इसकी वजह से वहाँ की फ़ीस को वापस कम कर दिया गया और अब यहाँ की जो फीस है वो 3,75,000 यानी कि 3.75 लाख रुपीज़ पर ईयर के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पर फीस लगने वाली है। तो ये थे GMERS colleges के बारे में। CUTOFF की बात करेंगे तो वो भी GMERS के CUTOFF के बारे में ही बात करेंगे, क्योंकि ये फीस अफोर्डेबल होती है तो अपन इसके बारे में बात करेंगे। तो चलो अब बात करते हैं CUTOFF के बारे में। लाइक और सब्सक्राइब आपने कर दिया होगा चैनल। तो ये CUTOFF आप सबके सामने है, पहले भी मैंने CUTOFF आपको बताई थी, बट ये वाले वीडियोस आप देख लेना, स्क्रीन के ऊपर आपको दिखे होंगे। कैटेगरी की बात करें Expected cutoff 2024 के लिए तो UR category में 595 ±2 मार्क्स हो सकते हैं, क्योंकि कुछ मार्क्स ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन अगर आपका स्कोर 595 से ज़्यादा है तो आप ये श्योर समझ सकते हो कि आप एकदम सेफ हो, यहाँ पर आपको एडमिशन इस साल तो एटलीस्ट मिल ही जाएगा।
काउंसलिंग लेकिन अच्छे से मैनेज करनी होगी, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बिना काउंसलिंग के आप एडमिशन ठीक से नहीं करवा पाओगे और ये सब इतनी ईजिली कर पाएँ कि पॉसिबल नहीं होता है, इसीलिए एक बेस्ट काउंसलर की ज़रूरत पड़ती है। कॉन्टैक्ट कर सकते हो 6376719190 के ऊपर। SE category की बात करें तो 585 ±2 मार्क्स के ऊपर आपको यहाँ पर आप खुद को सेफ समझ सकते हो और आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो कि GMERS के हैं वो मिल सकते हैं गुजरात स्टेट के अंदर। EWS category की बात कर लें तो 590 मार्क्स के ऊपर भी आपको कॉलेज मिल जाएगा। बहुत सारे कॉल्स और मैसेजेस मेरे पास आए थे गुजरात स्टेट से, तो बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। काफ़ी ज़्यादा बच्चों के 600 मार्क्स थे, तो वो यही पूछ रहे थे कि हमें कॉलेज मिलेगी या फिर नहीं। तो यहाँ पर एक बार फिर मैं अपडेटेड वीडियो बना रहा हूँ जिसमें कि आपको क्लियरली मैं बता रहा हूँ कि इतने मार्क्स के ऊपर आपको एडमिशन एटलीस्ट मिल जाएगा इस साल GMERS के कॉलेजेस में। गवर्नमेंट कॉलेजेस में इससे ज़्यादा स्कोर आपकी जरूरत पड़ेगी, वो मैं अलग से वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। SC category की बात करें तो 525 ±2 मार्क्स पर आपको कॉलेज अलॉट होने के चांसेस हैं इस साल GMERS के, कोई भी कॉलेज आपको मिल सकता है। ST category की बात करें तो 345 ±2 मार्क्स के ऊपर आपको इस साल GMERS medical college Gujarat में मिल जाएगा। अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या है वो आपको मैं पहले की वीडियोस में बता चुका हूँ ऑलरेडी। अगर तो आप गुजरात स्टेट से हो और किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, इवन प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, तो भी आपकी फीस जो कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताई थी 6 से 8 लाख के बीच में आपकी फीस हो सकती है प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर भी गवर्नमेंट कोटे से, क्योंकि आप गुजरात स्टेट से हो तो ये फ़ायदा आपको काफ़ी ज़्यादा होता है। और बहुत सारी योजनाएं चलती हैं गुजरात के अंदर, उनका भी आप बेनिफिट ले सकते हो, लेकिन वो बेनिफिट आपको तभी मिल पाएगा जब आप एटलीस्ट एडमिशन किसी कॉलेज में ले पाओ। तो अगर प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हो उसके लिए आपका स्कोर थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप जस्ट क्वालिफाइंग मार्क्स हो और आप चाहते हो कि आपको कॉलेज मिल जाए प्राइवेट और वो भी गवर्नमेंट कोटे से, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपका स्कोर कुछ हद तक ज़्यादा होना चाहिए। या तो आप गवर्नमेंट कॉलेज से चूक गए हो या फिर एटलीस्ट आपका स्कोर 500 प्लस या फिर 490 प्लस आपका स्कोर होगा, तो फिर आपको चांसेस होंगे कि यहाँ पर कॉलेज आपको मिल जाए। तो ये थी अपडेट जो नया रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था उसके बाद में गुजरात स्टेट की CUTOFF में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिला। पहली जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें 603 मार्क्स तक आपको मैंने कॉलेज मिलने के चांसेस बताए थे GMERS के, लेकिन अब यहाँ आप चेक कर सकते हो कि मैंने 595 ±2 मार्क्स यानी कि 8 मार्क्स कम यहाँ पर हो चुके हैं न्यू रिजल्ट के अकॉर्डिंग। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है और बहुत रिलैक्सिंग फील करते होंगे। तो जो भी आप कमेंट करो अपना स्टेट, अपनी कैटेगरी, अपनी रैंक, तो आप इंग्लिश में या फिर इंग्लिश के वर्ड में हिंदी नोट करके आप हमें बता सकते हो। गुजरात से आप अगर हो तो फिर भी आप इंग्लिश में नोट करके बता सकते हो, क्योंकि आप गुजरात से हो इसका मतलब ये नहीं है कि जो वीडियो बना रहे हैं वो सभी गुजरात से हों, लेकिन आपको अपडेट और इन्फॉर्मेशन सारी वही मिल पाएगी जो कि आपको आपके लिए हेल्पफुल होगी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मैं Ajay Sharma AS NEET YouTube channel की तरफ से आपको अपडेट दे रहा था। कॉन्टैक्ट हमसे कर सकते हो आप counseling के लिए। मिलते हैं नए अपडेट नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।